हेलो कैसे हो आप लोग विल्कम बैक टू माई चैनल अज छोले बनाएंगे बहुत ही कम मसाले में बहुत ही कम टाइम में बनकर तयार हो जाएगा इसे अलग से मसाले बनाने की जरुवत नहीं पड़ेगा छोले को रात में ही सोक करके रखे हैं से दोकर साफ कर लेंगे सिप्र बारिक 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 काटकर डालेंगे चार से पांच लेसन की कली से काटकर डालेंगे बारिक बारिक टुकड़े में काटकर ग्रेड किया हुआ अधरक डालेंगे मिल्च को भी हरी मिल्च डालेंगे इसे भी काटकर डालेंगे एक कप चाय पत्ती का पानी डालेंगे चाय मिRep grasp order a जब मसाला पॉरर को सब्जी मसाला डालेंगे आप चाहें तो छोले मसाले डालें कश्मीरी लाल मीर्च पॉडरर हल्डी पॉरर सो अतके नश्याम के नमक डालेंगे it was hedeem लिant ज्यादा मशाला नहीं डालेंगे स्वाड़ किन्सार नमक डालकर सेये पानि wykon मिंगे तरह से तक कर लिए करना सारी मसाल को छैश्la come फूर मेंन सेये झाले के भर करना आकना बन लेंगे युदळाकर drought नला पर ने तक पकाएंगे पाच मिसिल में ह 20 ऑत कर सारा मसाला अच्छे से मि्क्स हो जाएगा छोले में पाच बिस्ति लाने पर गैस का फिले माफ करेंगे इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे तड़का तयार कर LAYंगे छोले में तेल नहीं डाले हैं थोड़ा सत ज्यादा ही तेल इसमें डालकर इसमें जीरा डालेंगे दो लाल मिच, साबुत लाल मिच डालेंगे तड़के में, हींग, तेज पत्र डालेंगे, आप चाहे तो कस्मेरी लाल मिच पॉडर भी डाल सकते हैं, छोले में पहले से ही कस्मेरी लाल मिच पॉडर डाल कर रखे हैं, आप चाहे तो इसमें भी डाल सकते हैं, तड़का तयार हो गया है गैस का फ्लेम आप करेंगे छोले को चेक कर लेंगे गैस का फ्लेम आन करेंगे और इसमें अमचुर पॉडर डालेंगे धनिया पत्ती बारिक बारी काट कर डालेंगे इसके उपर से तड़के को डालेंगे तड़के को डालकर से मिक्स कर लेंगे इसे मिक्स करने के कि अगयात हुए धा इसे दो से तीन मीनाट और इसे det okay अगर आपको मेरेरेजिपी पसंद आई तो लाइक प्री आसे अभर करें कामें छोले बकर त्यार हो गया है तीन मीनाट और तो आ किली यह हैं बहुत ही अच्छे से मसाला भी सब मिक्स हो गया छोले में बहुत ही अच्छा छोला बनकर तयार हुआ टेस्टील बना है आप भी इस रेसिपी को ट्राइ करें थेंक यू बाई